और अपने मोबाइल को बनाएं चलता फिरता ओन डिमांड टीवी, धेर सारे चैनल्स, मूवी ओन डिमांड, नॉन स्टॉप न्यूज आंड म्यूजिक, मींस फुल एंटिटेन्मेंट, कुछ भी कही भी, जब आपके मोबाइल में होगा जैन टीवी प्लास, फिर तो आश ही आश हब शूबौत, कुछ भी कही धे सब्सक्राइब बनाएं चैनल्स, और आपके साथ गरिमांड बाजपई और खबर की विस्तार बिश्तार में जाएंगे, से पहले एक नजराज की हेडला उस पर सेम योगी ने बार ग्रस तजलो का किया हवाई सर्वेक्षड उनाव कानपूर नगर और फरुखबाद का किया हवाई सर्वेक्षड कानपूर में एमेजॉन ओनलाइन चॉपिंग कंपनी ने ग्रहक के साथ किठागी कानपूर के परियर फुल से युफदी ने गंगा में लगाई च्छलान पुल पर खड़ी स्कूटी से सुसाइड नोट हुआ बरामद और तलाश में जो टेक होता कूँ कन्योच के सौरी के लाके में रफ्तार का कहर बेकावुकार के एक वाहन से टकराने पर हुई दोखी मौत तो लोग कम भी रूप से खायल दिली से भी हार जा रहे थे हाथ से के शिकार लोग और अब खबरेशार से कनोज के शिब्रमओ को तवाली शेत्र में स्टेरिंग फेल होने से प्राइवेट बस खाई में पलड़ गई दरसल शिब्रमओ से टावा के उसा हार जाने वाली प्राइवेट डगमार बस सवारिया भर कर जा रही थी कि तब ही ताजपुर रोड पर अचानक बस का स्टेरिंग फेल हो गया और तब ही हाथसा हो गया और इस हाथसे में शे सवारिया बुरी तरह से घायल हो गई और मौ और इस खबर पर बातचीत के लिए हमारे साथ हमारे समारता विवेग दिख्षित फोन लाइन पर जोड़ चोके हैं विवेग पूछना चाहूंगी आकर क्या वज़ा रही इस पूरे हाथसे के पीछे आपको बता जाएंगे यहां पारा ते एक बजय की बटाई साथ है स्वार कुम में जट्चे थे अग्री गट्चे थेा सब्सक्राइब करने के लिए हैं कि लिए और लोगों के हमारे साथ जोड़ने के लिए और इस खबर कादिक अपडेट हमारे दर्शकों तक पहुचाने के लिए बड़ी खबर कर नौट से जहां छे सवारियां बोटी तरह से घायल हो गई और बस पलटने की वज़े से ये पूरा हादसा हुआ पुलिस ने घायलों को अस्पताल में भरती करवाया है रेलवे बोर्ड के चेर्मान अश्विनी लोहानी नौस सतंबर को शहर आकर सेंट्रल से मैदान तक नरेक्षण करेंगे और कानपूर रेल प्रसाशन की ओर से भीजे गए सो करोन के मास्टर प्लान की शुरुआद भी हो सकती है और जिसके तहट सिटी साइट पर थ्री स्टार होटेल, अंडरग्राउंड पार्किंग, बहु आयामे बिल्डिंग समेथ कई नई शुरुआद भी हो सकती है जिसके चलते पूरे सेंट्फर स्टेशन पर साफसफाई की खास विवस्था की जा रही है और स्टेशन की इमारतों पर रंगाय बुताई के साथ-साथ खानपान विभागों में भी साफसफाई की जा रही है पाकिस्तान इस्थित गुरुनानक जी गा जन्म स्थान जिसे गुरुद्वारा ननकाना साहिब के नाम से जाना जाता है यहाँ पर दर्शन करने के लिए पाकिस्तान सरकार ने विजा की अनिवारता को खत्म कर दिया है और इसकी जानकारी होते ही सिख समाज में खुशी की लहर दोड़ गई है सिख समाज का कहना है कि पाकिस्तान के नव निर्वाचित पिधान मंतरी इम्रान खान ने पूरे विश्व के सिख समाज को एक बहुत ही बड़ा तौफा दिया है जिसके लिए वो उनका धन्यवाद देते हैं और आजादी के बाद से वहाँ दर्शन करने के लिए एक कोटा तैकर दिया गया था और उस पर वीज़ा की अनिवारत तब ही थी और जिस कारण गरीब तबके का सिख वहाँ कभी भी नहीं पहुँच पाता लेकिन अब हर सिख वहाँ पर आसानी से जाकर वहाँ के दर्शन कर सकता है तो इमरान जी ने किया है यह सिख समाज को बहुत बड़ा तोफा दिया है हम लोग इससे बहुत खुश हैं पुरा और आल और वर्ड का सिख खुश है कि हमारी यह डिमांड जो साल 1947 से चल रही थी वो आज हमको मिली है विश्मता यह पैदा हुई थी कि हमारे जो मुख हमारे गुर्दवारे कई गुर्दवारे पाकिसान में रहे गए थे यह हम लोग का हर सिख का एक सपना होता है कि हम अपना उस स्थान में आपने जाके गुर्वों के उस स्थान में जाएं बड़ी प्रॉलम ये थी कि वीजा नहीं मिलता था कोटा था और जाने में बड़ी दिखते थी और जाने में बड़ी दिखते थी ये आज हमारा एक सपना सच हुआ है वहाँ जाने के लिए आज एक बहुत बड़ा एक तोफा जो उन्होंने हम लोग को दिया है इसके लिए जहां जहां हम भारती सिखों की तरफ से विदेश में रहने वाले हर जहां जहां भी जो सिख वरतो है जहां भी गुर्णानक लिवा सिख रहता है वो आपने हिर्दे से पाकिस्तन सरकार को दन नवात दे रहा है और साथ में इसमें नवजो सिंख सिद्धू हम यह कह सकते हैं कि राजनीतिक से परे होके अगर हम बात करें तो नवजो सिंख सिद्धू का बहुत बड़ा योगदान है यह क्योंकि जो इन्होंने एक पहल की थी यह डिमांड हमारी वहां तक पहुचाई और अगली ख़बर आपको कांपूर से बाइठ कर रहे हैं निरिक्षंड और बार्प्रभावे तलाकों का उन्होंने निरिक्षंड किया अभिलाश बाश पर इवाल साथ फोन लाइन पर हैं कानपुर से अभिलाश पूछना चाहूंगी बता जा रहा है कि डियम ने ट्रेक्टर पर बैट कर बार प्रबावत अलाकों का निरिक्शन किया है जी बिखो लेगे आज सुबह से ही जुजिया पर सफ़ी टीम है जो बीम है और इसके लावा जो सांसर ने आप देविल सींगुले यह सभी लोग तुबह से ही बार पर बुलावी चेत्रों के तक्री है वस्ते पहले इन लोगों ने आज यहां पर जाज़े निरिक्शन किया ह है और आज समक्रीवारों के लिए इसके बाद बीएक वहम जो है अखेले हुने ट्रेक्टर बनगाया और उस ट्रेक्टर से माध्यंग देविए जहां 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 बार आई हुई है वहां वहां जाज़े ने रिपोर्ट मांगी गई है कि कहां किस्तर की समस्यां सामने आ र के लिए अभिलाश इस ख़बर प्रादी का ब्रेट हमारे तर्श को पहुचाने के लिए बड़ी खबर कानपूर से डीम विजविश्वास पंत का बाड़ प्रभावत अलाकों में निरिक्शन ट्रैक्टर पर बैठ कर खुद उन्होंने निरिक्शन किया और जायजा लिया बाड़ प्रभावत अलाकों काvine, बड़ी खबर कानपूर से डीम विजविश्वश्वास पंत का बाड़ प्रभावत अलाकों में निरिक्शन और खुद उन्होंने ट्रैक्टर पर बैठ कर निरिक्शन किया है और सब ही अलाकों का जायजा लिया जो बाड़ की चापेट म करनोजले में लगदार हो रही बारिश के चलते एक मकान की दिवार गर जाने से दो मासूम बच्चे दब के और ग्रामिडों की मदद से एक बच्चे को बचा लिया गया जब कि दूसरे बच्चे की दर्दनाक मौत हो गई गटना तर्वा को उतवाली लाके के बरका गाउं की है बच्चे के पता ने आरोप लगाया है कि वो बहुत गरीब है और उसने कई बार कॉलोनी की मांग की लेकिन उसे कॉलोनी नहीं दी गई साम पांच बजी की बात है एक कराम गुपाल है उनका कच्चा माकान था उसकी दीवाल गुबे परवात कुटारा इसमें उसके दो बच्चे दर्दे लेकिए बच्चे को सखको सलसर ही स्लामत गया है और एक की बहुट होताए वाद बच्चे खेल ले थे दोनों खेल लेते उसके बाद एक थब लोग आगे इसके वाद निकाला एक फिð थ्क निकला सॉही होतके और भर में है तो इसके बाद सब कच्चे इस दीवाल थी ती पुरा कच्छा मकान बना सर जिस्ते काओ गोका धंको क्या मतलब 20,000 रुपए दीजिए सर तम मैं आवाज दूगा अगर मेरा आवाज बना होता तो ये हादर हमेरपूर मुख्याले में सरस्वती विद्या मंदर के चात्र और चात्राएं विद्याले में प्रात्ना के बाद चोटी चोटी टोलियां बनाकर निकले और इन टोलियों ने चोटे चोटे बाजार इवं सरकारी कार्यालियों में जाकर बारपेड़तों के मदद के लिए आर् जाने कितने गाउन ताइसनेस हो चुछे हैं, इसलिए हम जगए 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 जाकर रुपिया एकत्य कर रहें, ताकि वहाँ धहरा से बेजी जा सकें, और वहाँ गाउन को पुना पसाई हैं, कानपूर के रावतपूर ओफिसर्स कॉलोनेस्थित महामंगलेश्वर मंदर में श्रीमद भगवत कथा कायोचुन क्या गया, और कथा के छटवे दिन कथा वाचक अनुष्टिवारी ने कंच वद गोपी उध्व समबाद वारुकमणी विवाह का वर्णन किया, और जैसे सु पूरी तरह से भक्ती मिलीन होके और कारिकरम स्वयूजक राधेश्याम दिवेदी ने बताया कि कथा का विराम होने के बाद साथ सितंबर को हवन पूजन और उसके बाद भंडारे कायोचन किया जाएगा, और जोरान राजकुमार शुकला, दीपक बाजपेई, सुकननदन सिंग आदि मौजूद रहे। जो है, वो हमनोगा। जो भी बाईकों पर कलाबाजी करते मिलेगा, उसके खिलाफ करी कारवाई भी की जाएगी। कायनबुट देहाद जले के एक छोटे से गाउं परोख का नाम पुरिदेश में तपचर्चा में आया जब इस गाउं के एक लाल को भारत का राश्ट्रपती चुना गया। और आस जगी के अब इस गाउं के दिन बदल जाएंगे और गाउं में विकास की गंगा भहेगी। अब इस गाउं में परोख के दर्वादे से पजीरे के आथ पास उलकते तो जास्ता निकल नेचे नहीं है। पानी वाँ पर कर दो है पाँच मीतर में ता भरा हुआ है रास्ता बिक राम हो गया है। वाँ पर कच्चा संपर्कमाद पाच वीचा रूती जल्वाई जाए। जिससे हम लोगों को गाउं से नरायन पुरुआ पंदिक पुरुआ तक आज बारा मिश्चे देनाए। जाने के लिए बहुत दिक्कत में थी है। गौसाला का प्रबंध हो क्योंकि जानवरों पे चर्वने के इतनी बड़ी विक्राल विवस्था बन गई आए कि हम लोग राज दिन टाच लेकर के रिखाया करते हैं। कि लोग आज आए हैं किन्से मस्याँ को रोपर हैं। महा महिम राश्ट पती जी के मौल गाओं के लिवासी ये ग्यापर लेकर आए हैं। उसमें चिकेट साले, पसूची के साले, सड़त, दलीरों को निर्माण, पानी की विवस्था, गाओं में बहुत साला का प्रबंद आए तमाम सबस्या हैं। मेरे ग्यापर ले लिया है, जलादिकारी महोगी के संध्यान में लाकर के संबन्द दिखाओं को कारवाई हैं। ये ग्यापर लेकर आए है। फिलाल रूखेंगे एक ब्रेक के लिए देखते रहे हैं। स्त्रियों के सौंदर्य एवं स्वास्त के लिए टेक्नो फाम का शीकेर सिरब। स्त्रियों के मुश्किल दिनों का साथी शीकेर सिरब। पिक्चर देखने चलोगी। ना बबाबा सरोर बदन में दर्ध है। ये लो अजूबी। दर्ध भगा ए आराम पहुचाए। स्त्रियों के मुश्किल दिनों का साथी शीकेर सिरब। डॉक्टर रमेश वर्मा के साथ। कॉसप्स के गलियारों का हार। फिल्मे सितारों की हर वो बाद। परदे की पीछे की कहानी। हम लाएंगे सिनिमा की जुबारी। सिर्फ खबर फिल्मी का। देखिए शाम सारे चौर बजे सिर्फ जेम डी डी निउस पर। इंडियन हिस्टरी में पहली बार दैन का डिजिटली महावतार। अब आपके मुबाइल में होगा मनुरंजन का अनोखा संसार। कुछ भी कही भी जब आपके मुबाइल में होगा दैन टीवी प्लस। फिर तो आश ही आश हबर। बिर्ट के बाद आप सभी का स्वागत है पनकी पुलस को मिली बड़ी सफलता कानपुर से पनकी पुलिस को मिली बड़ी सफलता पड़ी खबर कानपुर से पनके पुलिस को मिली बड़ी सफलता 200 ग्राम स्मैक भी बरामद अंतराश्ट्री अबाजार में स्मैक की कीमत 20 लाक और एक आरोपी भी गुआ गिरिफतार फरुखबाद के शमसबाद का रहने वाला है आरोपी अमन हमारे साथ पूर लाइन पर जोड़ जोगे हैं कानपुर से अमन को शचा होंगी क्या कुछ पूरा मामला है अमन क्या आप तक मेरी आवास पहुँच रही है ये पूरी खबर कानपुर से पनकी पूलिस को मिली बड़ी सफलता 200 ग्राम स्माग वराबत की गए है और साथ ये कारोपी को ग्रफदार किया गया है अतराश्च ये बाजार में स्माग कीमत 20 लाक फरुखबाद से कानपुर लाकर बेश्टा थामाल और फरुखबाद के शम्सबाद का रहने वारा है आरोपी सुखकी बड़ी खबर कानपुर से पनकी पूलिस को मिली बड़ी सफलता आमन हमारे साथ फोन लाइन पर जोड़ चुके है कानपुर से अमन पूछना चाहूंगी क्या कुछ पूरा मामला है क्या सफलता पुलिस को मिली है बिल्कुल मैं आपको बता हुए पूरा मामला पंद की धाना चेत के नुनियों ट्रांसपोर्ट नगर का जहां गर्थ के दौरान पंद की पुलिस को बड़ी सफलता मिलिये लेकिंगे दौरान पुलिस ने कारूपी को किरफतार किया है जिसके पास करीफ 200 ग्राम इसमय बराम एक आरोपी भी गिरफतार किया है तो क्या आरोपी से अभी तक पुछनाश की गई क्या लगता है कि क्या उसे पुछनाश के बाद इस पूरे गिरों के और भी जो और भी लोगों का पता चल सकता है क्या उसकी गिरों का भंडा फोड हो सकता है जी शुक्रियाब कामन हमारे साथ जोने के लिए ये पूरी खबर कानपुर से पंके पुलिस को मिली बड़ी सखलता और दो सो ग्राम स्माक परामत की गई है इंतर रास्ट्रिय बाजार में स्माक की मत 20 लाक रोपे है और एक आरोपी भी किरफतार किया गया है अब रुक करेंगे अगली खबर के और कनोच में रिटारर पुलिस करमी से लाकों के ठाकी का मामला सामने आया है ठाकी की तस्वीरे बैंक के सी सी टीवी में कैद हो गई और फुटेज के अधार पर पुलिस ने ठाक के दलाश शुरू कर दी है आपको बता दें कि मामला कनोच के सदर कोदवाले शेतर के सराय मीरा का है जहां पुलिस करमी बैंक से रुपए निकालने गया था और तब ही ठाक ने खुद को बैंक का स्टाफ बता कर विश्वास में लिया और मदद के बहाने ज़ादा ब्यास मिलने का लालच दे कर उस से के साथ लाग ती सदर रुपए पार कर दिये जार इनको दिया है बाकी साफला की फिज़ा रुपिया वो फिक्स कराने के नाम पर लेकर के इन से चला गया है जासर कुछ पहचान हो पाई है या कुछ पुटेज मिले हैं कुछ डबलप्मेंट किया जा रहा है बाकी हमारी टीमे लगी हुए है जैसा कि इनका बताना है कि वो पिछले सनिवार को भी इनसे यहीं मिला हुआ था और पैसे निकाल करके फिक्स कराने के नाम पर ही उनसे पिछली बार भी पैसे मांगा था आज भी उसी तरीके से उनसे पैसे मांगा जालोन जिले में दंगे की स्थिती से निपटने के लिए के गए रिहर्सल में कही तरह की खामियाओ जागर की गई है हाला कि पोलिस अधिकारियों दोरा चलाते समय कुछ आसुगैस के गोले निश्क्री असाबित हुए और ऐसे में जाहिर है कि दंगे की स्थिती में काम ना कर पाने की वज़ह से पोलिस वभाग के रख रखाओ पर सवालिया निशान भी खड़े हो जाते हैं हमेरपूर में एनेच 34 परी दिक्षा और बाइक के बीच जबरदर स्टकर हो गई और जिसमें दो लोग गंभी रूप से घायल हो गए हैं और घायलों को जलास्पताल में भरती करवाया गया है हाला कि बाद में गंभीर हालत में एक घायल को कानपूर रिफर किया गया है आपको बतादे कि घटना सदर कोतवाली के एक कोछेचा की है जब ये रिक्षा हमें रिपोर्ट से कोछेचा जा रहा था कि तब ही तेजर रफतार बाइक और ये रिक्षा में आमने सामने टकर हो तो टकर कोछेचा में फेर बतार नितने में फांने में थेचा चchemistry सुद्धा रहा हूं जत्वार दुछा ह्याहां जत्या रहाएं टे काफीड नितर में लिए चलना है और एक पीर गंड़ी रूप से अलग कराव तो कि तान पूरी पर्ठी आने को इसे इंज़ार ठीक है बादा मईए यूपी पॉलिस एक शव को बैटरी रिक्षे में लेकर पूरे शहर में घुमाते रही लेकिन किसी कभी ध्यान सोर नहीं गया दरसल शहर के महामाई महले में एक यूवक की कोई में गिरने से मौत हो गई और मौके पर पहुंची पॉलिस ने शव को पोस्ट मॉटम के लिए भेजा है लेकिन पुलिस शव को रिक्षर में लेकर पूरे शहर में घुमाते हुए पोस्ट मॉटम हाउस ले गई और परजनों के मताबिक उन्होंने कहा कि शव को एमबुलेंस मिले जाए लेकिन पुलिस वालों ने बोला कि एमबुलेंस खाली नहीं है कानपूर के बरताना शेत्र में बैंक के त्यारी कर रही एक छात्रा ने दिवार पर सुसाइट डोट लिख कर दोपटे के सहरे पासी लगा कर आत्मात्या कर ली वो गटना के वक्त घर पर अकेली थी और घर पहुची मा की नजर जब फंदे से जूल दी बेटी पर पड़ी त पोस्की मौत हो चुकी थी और सुसाइट की सूचना पर पहुची पुलिस ने जाच पर ताल कर शव को पोस्ट मॉटम के लिए भेज दिया है बताया जा रहा है कि छात्रा एसेस्टी और बैंक की तैयारी कर रही थी लेकिन सफलता नम मिलने से शुब थी और अगली बड़ी खबर आपको कानपूर से बता दे जहां पर ट्रेन के आगे कूद कर आत्म हत्या का प्रयास किया है कि युवति ने बड़ी खबर कानपूर से ट्रेन के आगे कूद कर युवति निकिया आत्म हत्या का प्रयास और युवति को जियार्पी जवारों ने बचाया माता पिता की मौत के बाद से परेशान थी युवति दिली के मालवी और नगर की रहने वाली है युवति इस वक की बड़ी खबर कानपूर से ट्रेन के आगे कूद कर युवति ने की आत्म हत्या का प्रयास किया है उसने और युवति को जियार्पी जवारों ने बचा लिया है और माता पिता की मौत के बाद से ही युवति परेशान थी आपको बता दे कि वो दिली के मालवी नगर की रहने वाली है इस वक की बड़ी खबर कानपूर से ट्रेन के आगे कूद कर युवति ने आत्म हत्या का प्रयास किया युवती को जियारपी जवारों ने बचा लिया है माता पता की मौत के बाद से ही परेशान थी युवती जिसके चलते उसने ट्रेन के आगे कूद कर युवती से आपको बता दे की ट्रेन के आगे कूद कर उसने आत्महत्या का प्रयास किया है और यूपती को जी आर्पी जवानों ने बचा लिया है माता पता की मौत के बाद से परेशान थी यूपती बड़ी खबर कानपुर से फिरहाल खबरों के इस बुलिटन बस अतना ही आप देखते रहे हैं जेमडी न्यूज आम जन की आवाज नमस्कार आप देख रहे हैं जेमडी न्यूज आम जन की आवाज बच्टो चूराब इस आप बच्टो चार्वा न्यूज अन की आवीश्य निव किुछ रखना तुल्टो पिल्यू है टुछ नीश नियूज गूरत प्सक्तिर प्सक्षिए मेडी यूज प्सक्तिक मेंस्क्ति न की लिए टूस्य इसरोगे तूलिण ग्यूज फिवे टू